हेलो स्टूडेंट्स, तो कल हमने बात की थी सदिश योग का त्रिभुज का नियम, ठीक है जी। उसके क्वेश्चंस हम करेंगे, पर उससे पहले अगला टॉपिक शुरू करते हैं, सदिश योग का समांतर चतुर्भुज का नियम, यानी कि parallelogram law of vector addition. समांतर चतुर्भुज को पैरेललोग्राम भी कहते हैं, राइट। इंग्लिश में क्या कहते हैं? पैरेललोग्राम, राइट, ओके। अब सुनो जी, कल जैसा कि हमने बात की थी कि अगर दो सह प्रारंभिक सदिश हमारे पास हैं, यदि हमारे पास दो सह प्रारंभिक सदिश हैं जो एक ही बिंदु P से शुरू हो रहे हैं, एक A सदिश है, एक B सदिश है, एक मम्मी ने पकड़ के खींचा, एक पापा ने पकड़ के खींचा, तो ये तो आपको पहले से पता है कि परिणामी सदिश जो होगा वो कहीं बीच में होगा, ठीक है। आप भी बताओ, एक तरफ से मम्मी, मम्मी पकड़ के खींचे, एक तरफ से पापा पकड़ के खींचे, तो आप कहाँ जाओगे? आप बीच में चले जाओगे, यस और नो। यानी इन दोनों बलों का परिणामी सदिश बीच में आएगा। बोलो हाँ या ना। एक बात, इन दोनों सदिशों के मध्य का जो कोण है, ए सदिश और बी सदिश के मध्य का जो कोण है, इनकी धनात्मक दिशाओं के मध्य का जो कोण है वो कितना है? थीटा, ठीक है जी। अब समझो, ये तो आपको समझा ही दिया कि ए सदिश और बी सदिश, यदि दो सदिश हमारे पास हैं तो उनका परिणामी सदिश, परिणामी सदिश का क्या मतलब हुआ? ए सदिश प्लस बी सदिश, यानी इन दोनों सदिशों का सदिश योग जो होगा वो आर सदिश होगा और वो वहीं बीच में होगा। बोलो ये बात क्लियर है? एक बात, राइट। <coughs> अब, अब बात को ऐसे समझो, देखो जी, ये था बी सदिश, ये क्या था? बी सदिश था, यस, ओके। जो जितनी लंबाई इसकी पैरेललोग्राम यानी कि समांतर चतुर्भुज की खास बात क्या है कि आमने सामने वाली भुजाएँ समान होती हैं, उनकी लंबाई समान होती है, तो जितनी लंबाई इस वाले बी सदिश की है उतनी ही लंबाई इस भुजा की है। बोलो हाँ या ना? यस। और दूसरी बात, दोनों समांतर चतुर्भुज में आमने सामने वाली भुजाएँ समांतर भी होती हैं, तो जो दिशा इसकी है वही दिशा इसकी भी होगी। बोलो हाँ के ना? तो ये अगर बी सदिश है तो ये भी क्या हो जाएगा? बी सदिश हो जाएगा। बोलिए बात सही है कि नहीं है? यस। और जितनी लंबाई इस भुजा की उतनी ही लंबाई इस भुजा की। बोलिए हाँ या ना? जो, और दोनों आपस में समांतर भी हैं, तो जो दिशा इस ए सदिश की वही इसकी, यानी कि ये भी कौन हो गया? ए सदिश हो गया। अगर ये बी सदिश है तो ये भी बी सदिश होगा, और ये ए सदिश है तो ये भी ए सदिश होगा। बोलो हाँ कि ना? तो वास्तविकता क्या हो गई? वास्तविकता ये हो गई, आप फिर से समझें, मैं फिर से समझाता हूं। ये आपके ए सदिश है और बी सदिश थे। <coughs> आपने कहा कि ये अगर बी सदिश है तो ये भी बी सदिश होगा। आपने यही कहा ना कि ये भी बी सदिश होगा, राइट। और अगर ये ये वाला ए सदिश है तो ये भी ये भी ए सदिश ही होगा, ये भी ए सदिश होगा। बोलो हाँ या ना, राइट। आप सही मायने में देखेंगे तो ये त्रिभुज का नियम ही तो है। ए सदिश के हेड पे बी सदिश की टेल रखी है, ए सदिश के हेड पे बी सदिश की टेल रखी है। बोलो रखी है कि नहीं रखी है? और इन दोनों को, अब बाकी को भूल जाओ ना, इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ, ठीक है, और इसको ध्यान दो, ए सदिश के हेड पे बी सदिश की टेल रखी है और ये तीसरी भुजा है जो कि देखो ये तो किस क्रम में थी, एंटी क्लॉकवाइज क्रम, क्रम में, और ये वाली भुजा जो आर सदिश है ये किस तरह क्रम में है, उसके विपरीत क्रम में, तो कैसे हो गई, क्लॉकवाइज क्रम में। तो यानी कि जो तीसरी भुजा है ये इन दोनों सदिशों का सदिश योग दर्शाएगी कि नहीं दर्शाएगी, हाँ या ना? तो मैं तो यूँ कहूँ कि त्रिभुज का सदिश योग का नियम या समांतर चतुर्भुज का सदिश योग का नियम एक ही तो बात है। यस, क्योंकि ये बी सदिश था तो ये भी बी सदिश हो गया, और ए सदिश के हेड में बी सदिश रखा हुआ है। बोलो हाँ के ना? यस। फिर से सुनो, <coughs> इधर से देखना, ये बी सदिश था, इस बी सदिश के हेड पे ए सदिश रखा हुआ है कि नहीं है? बी सदिश के हेड पे ए सदिश रखा हुआ है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो बी के सदिश पे, बी सदिश के हेड पे ए सदिश रखा है, तो ये जो इधर वाला त्रिभुज बनेगा, अब इसको भूल जाओ, उसमें ये वाला जो तीसरी भुजा होगी, बी सदिश के हेड पे ए सदिश रखा हुआ है, तो इस त्रिभुज में जो तीसरी भुजा होगी वो इन दोनों सदिशों के सदिशों को दर्शाएगी। तो या तो सिर्फ इधर वाला त्रिभुज या सिर्फ उधर वाला त्रिभुज, त्रिभुज का नियम दर्शा रहा है कि नहीं दर्शा रहा? तो यानी कि दोनों नियम लगभग एक ही हैं। परंतु अगर नियम को बोलने की बात आ जाए कि नियम को कैसे लिखा जाएगा, तो आप क्या कहेंगे, यदि किन्हीं दो सह प्रारंभिक सदिशों को, यदि किन्हीं दो सह प्रारंभिक सदिशों को किसी समांतर चतुर्भुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा दर्शाया जाए, परिमाण और दिशा दोनों के रूप में दर्शाया जाए, यदि किन्हीं दो सह प्रारंभिक सदिशों को किसी समांतर चतुर्भुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा परिमाण व दिशा दोनों के रूप में इस प्रकार दर्शाया जाए कि दोनों भुजाओं का, दोनों भुजाएँ एक ही बिंदु पर मिलती हों।
तो उस समांतर चतुर्भुज का वह विकर्ण, तो उस समांतर चतुर्भुज का वह विकर्ण जो उन दोनों सदिशों के प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरता हो, वो उन दोनों सदिशों के सदिश योग को दर्शाएगा। मैं एक बार फिर से बोलता हूं, यदि किन्हीं दो सदिशों को, यदि किन्हीं दो सहप्रारंभिक सदिशों को किसी समांतर चतुर्भुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा इस प्रकार दर्शाया जाए कि उन दोनों सदिशों के दो दोनों सदिश एक ही बिंदु से प्रारंभ होते हों, तो उस समांतर चतुर्भुज का वह विकर्ण जो दोनों सदिशों के प्रतिच्छेद बिंदु से, उभयनिष्ठ बिंदु से गुजरता हो, वह सदिश, वह विकर्ण इन दोनों सदिशों के सदिश योग को दर्शाएगा, इन दोनों सदिशों के सदिश योग को दर्शाएगा। ये क्या हो गया? समांतर चतुर्भुज का नियम। बोलिए ये बात क्लियर है? राइट। तो लिखते हैं, क्या कहता है ये नियम, वापस से एक बार फिर से पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं क्या। इस नियम के अनुसार यदि दो सह प्रारंभिक सदिशों को, देखो एक ही बिंदु से दोनों प्रारंभ हो रहे हैं, दोनों दो, देखो दोनों एक ही बिंदु से प्रारंभ हो रहे हैं, यदि दो सह प्रारंभिक सदिशों को किसी समांतर चतुर्भुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा परिमाण व दिशा दोनों के रूप में इस प्रकार दर्शाया जाए कि दोनों सदिश एक ही उभयनिष्ठ बिंदु से प्रारंभ होते हों, एक ही उभयनिष्ठ बिंदु से प्रारंभ होते हों, तो उस समांतर चतुर्भुज का वह विकर्ण जो दोनों सदिशों के प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरता हो, जो दोनों सदिशों के प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरता हो, वह विकर्ण उन दोनों सदिशों के सदिश योग को दर्शाता है। ये क्या हो गया आपका समांतर चतुर्भुज का नियम। बोलिए बात क्लियर समझ में आ गई? ओके, आगे हमें क्या करनी है, देखो मैं यहां पर समांतर चतुर्भुज बनाऊंगा, ठीक है जी। देखो ये आपका पहला सदिश, ये आपका पहला सदिश जिसका नाम है ए सदिश, ये आपका दूसरा सदिश जिसका नाम है बी सदिश। अब आपको क्या करना है, इन दोनों सदिशों के मध्य का जो कोण है, इन दोनों सदिशों के मध्य का जो कोण है वो थीटा है, राइट। अब आपको इन दोनों सदिशों से समांतर चतुर्भुज बनाना है और समांतर चतुर्भुज बना के उसमें परिणामी सदिश दिखाना है, राइट। और फिर परिणामी सदिश का परिमाण और दिशा ज्ञात करनी है, ये काम करना है, है ना। तो यहां से मैं एक सदिश बनाता हूं, यहां से मैं ये सब सिर्फ समांतर चतुर्भुज को पूरा कर रहा हूं, अभी तो मैं सिर्फ समांतर चतुर्भुज को पूरा कर रहा हूं, राइट। ये लीजिए। अब बात समझने की क्या थी, वापस से समझो, क्योंकि ये एक ए सदिश था, ठीक है जी, तो जितनी परिमाण लंबाई इसकी उतनी ही लंबाई इस भुजा की। बोलिए हाँ या ना। जो दिशा इसकी, क्योंकि समांतर चतुर्भुज की खास बात क्या होती है, आमने सामने वाली भुजाएं परिमाण में समान होती हैं और एक दूसरे के समांतर होती है, लंबाई में समान होती है और एक दूसरे के समांतर होती हैं। तो जो दिशा इसकी वही दिशा इसकी, तो ये भी कौन हो गया, ये भी आपका ए सदिश हो गया। इसी प्रकार क्योंकि ये आपका बी सदिश था तो ये भी क्या हो जाएगा, बी सदिश हो जाएगा। क्यों हो जाएगा जी, क्योंकि जितनी लंबाई इसकी उतनी ही लंबाई इसकी। बोलिए हाँ या ना। तो ये आपका समांतर चतुर्भुज बन गया। और इस समांतर चतुर्भुज में ये जो बीच वाला विकर्ण है, ये जो बीच वाला विकर्ण है, ये वाला, ये विकर्ण आपका परिणामी सदिश हो जाएगा। बोलिए बात क्लियर है? यस। सुनिए, अब बात यह है कि इस परिणामी सदिश का परिमाण भी निकालना है। उसके लिए क्या करूं, उसके लिए मैंने देखो, पहली बात तो ये कि ये बिंदु का नाम दिया ए, ये बिंदु का नाम दिया बी, ये बिंदु का नाम दिया सी और इस बिंदु का नाम दिया आपने डी। ठीक है जी। अब यहां पे आपको क्या निकालना है, परिणामी सदिश का परिमाण। परिणामी सदिश कैपिटल आर का परिमाण भी निकालना है और दिशा भी ज्ञात करनी है, ये ज्ञात करना है। अब आप देखो यहाँ पे दोनों एक साथ लिखिए, परिणामी और परिमाण। परिणाम का मतलब रिजल्ट, रिजल्टेंट वेक्टर, परिणामी, इन दोनों के सदिश, इन दोनों सदिशों का योग करने का परिणाम, परिणामी सदिश है ना, और उसका परिमाण यानी कि उसकी लंबाई, राइट। दोनों बातें ज्ञात करनी है। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, पहले इस लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं, पहले इस लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं, फिर इस बिंदु से यहां पर एक लंब डालता हूं। जिस बिंदु पे लंब प्राप्त हुआ उस बिंदु का नाम दे देता हूं ई। देखो ए बी सी डी और ये बिंदु ई। क्योंकि ये कोण थीटा था, क्योंकि ये वाला कोण आपका थीटा था, तो मैं समझता हूं ये वाला कोण भी कैसा होगा, थीटा होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला कोण और ये वाला कोण कैसे हैं, संगत कोण है। बोलिए हाँ के ना, बात क्लियर है? ओके, तो ये हमारे पास समांतर चतुर्भुज बनाया और अब हमारे पास परिमाण ज्ञात करना है। जरा समझो, ये चीज मैंने पहले से बना के तैयार रखी है। ये देखो क्या <clears throat> ये क्योंकि ए सदिश है तो ये भी ए सदिश है, क्योंकि ये ए, देखो ये ए सदिश है इसलिए ये भी ए सदिश है, ये बी सदिश है इसलिए ये भी बी सदिश है। ठीक है जी, ये कोण थीटा है तो ये कोण भी थीटा है। यहां पे इस बिंदु का नाम आपने दे दिया है कैपिटल ई। यस, अब आपके पास यहां पे समकोण त्रिभुज, यहां पे आपको दिखाई देगा समकोण त्रिभुज ए सी ई। यहां पे एक समकोण त्रिभुज दिखाई देगा ए सी ई। यस, और इस समकोण त्रिभुज में आप अगर बात करें, आप क्या कह सकते हैं, आप कहते हैं आर सदिश का परिमाण यानी कि भुजा ए सी की लंबाई, भुजा ए सी की लंबाई यानी कि आर सदिश का परिमाण। आप इस त्रिभुज में क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं ए सी का स्क्वायर बराबर, देखो ये कौन हो गया, कर्ण, इसमें आधार कौन है ए ई और लंब कौन है सी ई, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर यानी कि ए ई का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर। बोलो कोई शक, बात क्लियर है? ओके।
<coughs> इसको मैं वापस से लिख रहा हूं, चलो यहीं लिखता हूं। एसी को तो लिख देता हूं आर सदिश का परिमाण, आर सदिश का परिमाण का स्क्वायर बराबर ए ई, ये बिंदु ए, ये बिंदु ई, और यहां से यहां तक क्या लिखेंगे? A B plus B E. A E को क्या लिखूंगा? A B plus B E. तो मैंने क्या लिखा? A B plus B E का whole square plus C E square. बोलो हाँ या ना? इसको मैंने बोला समीकरण नंबर एक। अब ए बी का मान, बी ई का मान और सी ई का मान मुझे मिल जाए तो मैं इसको पूरा सॉल्व कर सकता हूं। बोलो हाँ या ना? तो मैंने क्या कहा, पहली बात, ये ए से लेकर बी तक, ये ए से लेकर और बी तक ये जो लंबाई है ये क्या है? ए सदिश के परिमाण के बराबर है, हाँ या ना? तो मैंने लिखा ए बी, मैंने लिखा ए बी बराबर ए सदिश का परिमाण, जिसको मैं किससे लिखूंगा? ए से लिखूंगा, जिसको मैं ए से लिखूंगा। बोली बात क्लियर है? दूसरी बात, बीई, ये बीई निकालना है। तो बीई को निकालने के लिए यहां पे एक और समकोण त्रिभुज दिखाई दे रहा है। देखना ये कोण नब्बे डिग्री है क्या? देखना ये कोण जो है, क्या ये नब्बे डिग्री है? यस, ये कोण नब्बे डिग्री है। तो मैंने यहां पे क्या लिखा? मैंने लिखा समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज बीसीई। क्या लिखा? देखो बीई तो कौन है? आधार। इस समकोण त्रिभुज में ये कौन थीटा है? जब ये कौन थीटा है तो ये कौन है? आधार। ये कौन हो गया आपका? आधार। और ये कौन हो गया आपका? कर्ण। और ये कौन है? कौन थीटा। तो आप क्या लिख सकते हैं? आधार बटे कर्ण। आधार कौन? बीई। आधार कौन? बीई अपॉन कर्ण कौन? सीई। तो आधार बटे कर्ण बराबर क्या लिख सकते हो? कॉस थीटा। तो आप क्या लिखेंगे? बीई बराबर सीई कॉस थीटा। बोलो लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? यस, ओके। अभी आप देखो कुछ कुछ गलत लिखा है। यस, कुछ गलत लिखा है। क्या गलत लिख दिया भाई? सुनो फिर से, आधार कितना है? बीई, और कर्ण कौन है? बीसी। आधार बटे कर्ण बराबर क्या लिखेंगे? कॉस थीटा। तो बीई बराबर क्या लिखेंगे? बीसी कॉस थीटा। बोलो बात क्लियर है? यस। अब बीसी की वैल्यू, बीसी कौन है? यहां से लेकर यहां तक की लंबाई, बी सदिश की लंबाई। तो बीसी बराबर बी सदिश का परिमाण, जिसको आप क्या लिख सकते हैं? सिर्फ बी। बोलो हाँ या ना? मैं लिख देता हूं यहां पे बीसी यानी कि बी सदिश का परिमाण, यानी कि उसको लिख देते हैं बी। तो आपके पास क्या आ जाएगा? आपके पास आ जाएगा बीई बराबर बी कॉस थीटा। यस, आपके पास ए बी की वैल्यू आ गई, आपके पास बीई की वैल्यू आ गई। अब आपको वैल्यू चाहिए किसकी? सीई की। तो यहां पे देखना, ये जो सीई है, ये जो सीई है, यस, ये सीई क्या है? ये सीई इस थीटा कोण के लिए लंब है, और बीसी कौन है? कर्ण है। तो आपने लिखा वापस से बी सीई, सीई आपने लिखा सीई यानी कि लंब बटे कर्ण, कर्ण यानी कि बीसी, लंब बटे कर्ण बराबर साइन थीटा। तो आप क्या लिखेंगे? सीई बराबर बीसी साइन थीटा, और बीसी का मान तो अभी अभी लिखा था ये बी, तो आप क्या लिखेंगे? सीई बराबर आप लिख देंगे बी, बी सी, बी सी को तो क्या लिखेंगे? B, small B sine theta. तो ये आपके पास वैल्यू आ गई सीई की। यस, अब आपके पास सारी वैल्यूज हैं, यहाँ पे इसमें मान रखो और आर सदिश का परिमाण ज्ञात कर लो। चलिए जी, समीकरण एक में मान रखने पर आपने लिखा आर सदिश के परिमाण का वर्ग बराबर ए बी, ए बी का मान A plus B E, B का मान बी कॉस थीटा का whole square plus C E, C E का मान बी साइन थीटा, तो आपने लिखा बी साइन थीटा का होल स्क्वायर। यस, अब इसको आगे हल करने के लिए क्या करेंगे, ये ब्रैकेट्स खोल देंगे तो आपके पास आएगा आर सदिश के परिमाण का स्क्वायर बराबर, इसको खोल रहे हैं, A square plus B cos theta का whole square plus two A B cos theta. कौन सा फॉर्मूला लगा है? ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, A square plus B square plus two A B. Yes और नो? चलिए प्लस यहाँ पे सीधे सीधे क्या लिखोगे? B square sine square theta. चलो जी आगे लिखो, आर सदिश का परिमाण का वर्ग। बोलो जी क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे, आप लिखेंगे ए स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा B square cos square theta plus, ये वाला पहले लिखूंगा तो यहाँ लिखूंगा B square sine square theta plus, अब ये लिखूंगा two A B cos theta. बोलो बात सही है? क्या लिखेंगे? आर सदिश का परिमाण बराबर, इन दोनों में से बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है क्या? यस। तो क्या लिखेंगे आप? आप लिखेंगे ए स्क्वायर ऐसे के ऐसे, बी स्क्वायर को कॉमन लिया, यहां आएगा cos square theta plus sine square theta plus two A B cos theta. Cos square theta plus sine square theta को क्या लिख देंगे? एक। तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे सिर्फ आर सदिश का परिमाण, वर्ग हटा दिया है तो यहाँ पे लगेगा वर्गमूल, और यहाँ क्या आएगा? A square plus B square plus two A B cos theta. ये आपके पास आ गया इस परिणामी सदिश का परिमाण। अब आप कहोगे सर ये तो वैसा ही आंसर आ रहा है, कौन कैसा? सर जैसा सदिश योग के त्रिभुज के नियम में आया था तो आना ही है। मैंने आपको क्या कहा कि ए के हेड पे बी की टेल आ गई है, तो ये जो इस त्रिभुज में, इस त्रिभुज में जो तीसरी भुजा है ये वाली, ये क्या बताएगी? ये तीसरी भुजा बताएगी दोनों सदिशों का सदिश योग, हाँ या ना? तो त्रिभुज का ही नियम तो है वास्तव में। अरे समांतर चतुर्भुज का नियम और त्रिभुज के नियम में सिर्फ नियम नियम अलग है, बाकी तो सारे रिजल्ट सेम ही आने हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ए के हेड पे बी की टेल आ गई है, तो ये त्रिभुज का नियम बन गया इसके अंदर। यस और नो? बात क्लियर है? ओके, आगे चलते हैं। अब मैं ज्ञात करूंगा परिणामी सदिश आर सदिश की दिशा। और दिशा बताने का तरीका क्या बताया था कि आप जो सदिश पहले से पता है, जो दिशा आपको पहले से पता है, कौन सी दिशा पहले से पता है? ए सदिश की दिशा पता है, तो ए सदिश के साथ आप इसका कोण निकाल लो। यह एक और तरीका है। दूसरी दिशा कौन सी पता है? बी सदिश की दिशा पता है, तो बी सदिश के साथ भी आप इसका कोण ज्ञात कर सकते हैं। उस कोण को क्या बोल दूंगा? बीटा। ये अल्फा, ये बीटा, ठीक है। तो फिलहाल मैं ये वाला दिशा निकाल रहा हूं, तो क्या लिखूंगा? मैं लिखूंगा समकोण त्रिभुज ए ई सी में, देखो ए ई सी ये वाला त्रिभुज, ये वाला समकोण त्रिभुज, इस समकोण त्रिभुज में ये अल्फा, मैं यहां पे क्या निकालता हूं? टेन अल्फा। मुझे क्या निकालना था जी? आपको कल बताया था कि किसी भी सदिश दिश की दिशा बताने के दो तरीके, एक तो आप एकांक सदिशों का उपयोग करके, यानी कि आई कैप, जे कैप और के कैप का उपयोग करके कर। हाँ जी, दिशा के बारे में आपको क्या बताया था कि अगर आपको एक दिशा पता है और उसके साथ वजह उसके साथ उसके कारण स, यदि आपको कोई दिशा पता है और आपको किसी और सदिश की दिशा बतानी है तो आप क्या कर सकते हैं, जो सदिश पता है, जिसकी दिशा पता है, उसके साथ अज्ञात सदिश का कोण अगर बता दिया जाए तो भी दिशा पता चल जाती है। हाँ या ना? यस। तो मैं क्या कह रहा हूं, ये जो टेन अल्फा है, इस टेन अल्फा का मान हमें क्या बता देगा? ये टेन अल्फा के मान से अल्फा आ जाएगा और अल्फा क्या बता देगा? इस आर सदिश की दिशा। तो उसके लिए टेन अल्फा कैसे लिखूंगा? इस त्रिभुज में ये तो है लंब, कौन है लंब? सीई, और ये है आधार। तो टेन अल्फा बराबर क्या होता है? लंब बटे आधार। तो लंब कितना लिखेंगे आप? सीई, और आधार कितना लिखेंगे आप? ए ई। सीई को तो सीई रहने देंगे और ए ई को क्या लिखेंगे? A B plus B E. तो आपने क्या लिखा? A B plus B E. Yes. इससे आपके पास क्या आ जाएगा? आपके पास आ जाएगा tan alpha, tan alpha equals to, ये सीई और इनके मान अभी निकाले थे। सीई का मान क्या था आपके पास? सीई का मान था बी साइन थीटा और बीई का मान था आपके पास बी कॉस थीटा। अभी तो ज्ञात किया था। यस। तो यहां पे क्या लिखेंगे? अच्छा, ए बी का मान आपके पास पहले से ही, ए बी बराबर ए सदिश का परिमाण यानी कि ए, सारी वैल्यूज पहले से हैं। तो क्या लिखेंगे आप? आप लिखेंगे यहाँ पे सी ई, सी का मान B sine theta upon B E का मान, उससे पहले ए बी का मान, ए बी का मान कितना? ए प्लस बी ई का मान बी कॉस थीटा, यानी कि इससे अल्फा का मान आ जाएगा कितना आपके पास? Tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta. Yes, अब आपके पास आर सदिश का परिमाण भी है और दिशा भी है। खास बात यह है कि आपको कुछ एक्स्ट्रा याद करने की जरूरत नहीं है। जो आपने सदिश योग के त्रिभुज के नियम में जो रिजल्ट आए थे वही रिजल्ट, वही आंसर किसमें आ गए आपके पास? समांतर चतुर्भुज के सदिश योग के नियम में। हाँ या ना? ओके, एक बात तो ये, एक आध छोटे छोटे क्वेश्चन करते हैं अभी।
हाँ जी, <coughs> ये क्वेश्चन है जी, क्या कहता है, जैसा जैसा कहता है वैसा वैसा करते जाओ, फिर समझेंगे। एक व्यक्ति पहले पूर्व दिशा की ओर 10 मीटर दूरी तय करता है, पूर्व दिशा की ओर 10 मीटर की दूरी तय करता है। हाँ जी, ये कौन? ईस्ट यानी कि पूर्व। ये कौन? वेस्ट यानी कि पश्चिम। ये कौन? नॉर्थ यानी कि उत्तर। और ये कौन? साउथ यानी कि दक्षिण। ये दिशा ज्ञान तो आपको पहले से होगा, फिर भी मैंने बता दिया है। जब भी कागज पे या बोर्ड पे बनाएँगे तो इस तरफ पूर्व बनाएँगे, राइट। अब आगे क्या कहता है, तत्पश्चात पूर्व से उत्तर की ओर तिरपन डिग्री के कोण पर, ये पूर्व दिशा है, ये कौन सी दिशा है? पूर्व दिशा। ये 10 मीटर की दूरी तय करने के पश्चात, ये 10 मीटर की दूरी तय करने के पश्चात पूर्व से उत्तर की ओर तिरपन डिग्री के कोण पर 10 मीटर दूरी तय करता है। लो जी, इसने यहां पे इस दिशा में फिर से 10 मीटर दूरी तय करी, ठीक है जी। तो विस्थापन कितना होगा? अब विस्थापन की खास बात क्या है, विस्थापन कैसी राशि है? सदिश राशि, यानी कि, और विस्थापन किसे कहते हैं? ये प्रारंभिक बिंदु, ये अंतिम बिंदु, प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के मध्य की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के मध्य की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। यानी कि ये वाला सदिश आपको ज्ञात करना पड़ेगा। इसको आप ए सदिश बोल दें, इसको आप बी सदिश बोल दें, तो ये परिणामी सदिश हो गया। और पूर्व से, पूर्व से उत्तर की ओर कितने डिग्री के कोण पे कहा गया था? वो कहा गया था आपको तिरपन डिग्री के कोण पर। बोलिए हाँ या ना? अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक। अब सुनिए जरा, <clears throat> मुझे आर सदिश का परिमाण ज्ञात करना है। सूत्र क्या काम में लूंगा? अंडर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta. R सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में ए सदिश का परिमाण कितना है? 10 मीटर, तो आपने लिखा 10 का स्क्वायर। बी सदिश का भी परिमाण कितना है? 10 मीटर, तो आपने लिखा 10 का स्क्वायर प्लस टू, ए की वैल्यू 10, बी की वैल्यू भी 10। अब कॉस थीटा, थीटा बराबर कितना है जी? तिरपन डिग्री। तो आप कॉस थीटा यानी कि कॉस तिरपन डिग्री का मान लिखेंगे। मैजिक ट्रायंगल, त्रिकोणमिति में आपको सिखाया गया था मैजिक ट्रायंगल। यस, वैसे तो मैजिक ट्रायंगल आपको पता ही होना चाहिए, पर फिर भी मैं वापस से एक बार बता देता हूं। ये कौन है जी आपका मैजिक ट्रायंगल, जिसमें ये कोण था सैंतीस डिग्री, ये वाला कोण था तिरपन डिग्री, ये भुजा थी तीन मीटर, ये भुजा थी चार मीटर और ये भुजा थी पांच मीटर। अगर आप कॉस तिरपन का मान निकाल रहे हैं तो कॉस के साथ वाली भुजा, ये भुजा क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी आपका आधार और ये हो जाएगा आपका कर्ण। यस, तो आपको क्या लिखना है? कॉस तिरपन का मान आधार बटे कर्ण यानी कि तीन बटे पांच। बोली बात सही है, सिखाया हुआ है मैंने, राइट। चलिए, तो आप क्या लिखेंगे? कॉस तिरपन का मान तीन बटे पांच। बस अब इसको सॉल्व कर लो। यहाँ पे इस पांच से ये दस कटा तो आया दो। यस, तो आर सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में सौ प्लस सौ प्लस दो गुणा दस बीस, बीस गुणा दो चालीस और चालीस दिया एक सौ बीस। यस, तो आपके पास क्या आएगा? आर सदिश का परिमाण बराबर चार तिया बारह और दो एक सौ बीस, बिल्कुल सही है। तो क्या हो जाएगा? अंडर रूट में तीन सौ बीस। यस, इसको लिख सकते हैं एक सौ सोलह गुणा सोलह गुणा बीस, नहीं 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 नहीं, चलो लिख लेते हैं जी, जो भी लिखना आपको पसंद आए। आप इसको लिखो सोलह, इसको सोलह से भाग दे देंगे तो बचेगा बीस, उसको लिखना पड़ेगा चार गुणा पाँच यानी सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ का अंडर रूट आठ। तो आर सदिश का परिमाण बराबर आएगा आठ अंडर रूट पाँच मीटर, यानी कि उस व्यक्ति का विस्थापन का परिमाण तो कितना आ गया? आठ रूट पाँच मीटर। बोलिए हाँ या ना? ओके, अब क्या चाहिए? दिशा। तो दिशा के लिए आप क्या लिखने वाले हैं? हाँ जी, दिशा के लिए क्या लिखने वाले हैं? टेन अल्फा। आप लिखेंगे टेन अल्फा इक्वल्स टू ऊपर कौन? बी साइन थीटा, नीचे कौन? A plus B cos theta. क्या लिखेंगे आप? आप लिखेंगे tan alpha equals to B, B कौन था? ये दस साइन थीटा यानी कि साइन तिरपन, ए सदिश और बी सदिश के मध्य का कोण कितना है? तिरपन डिग्री, बटा ए का मान भी दस, बी का मान भी दस, यहां लिखा जाएगा कॉस तिरपन। बोलिए हाँ या ना? क्या लिखेंगे? टेन अल्फा बराबर, हाँ जी ये कोण तिरपन है, तो इसके सामने वाले भुजा कौन होगी? लंब। और साइन साइन तिरपन मतलब लंब बटे कर्ण, यानी कि चार बटे पाँच। नीचे दस ऐसे की ऐसे, प्लस दस इंटू कॉस तिरपन। कॉस तिरपन का मान आधार बटे कर्ण, यानी कि तीन बटे पाँच। यस, इस पाँच से इस दस को काटा दो, इस पाँच से इस दस को काटा दो, तो आपके पास क्या आएगा? आपके पास आएगा टेन अल्फा बराबर चार दूनी आठ ऊपर और नीचे तीन दूनी छः प्लस दस सोलह, यानी कि एक बटे दो। तो आपके पास अल्फा की जो वैल्यू आएगी वो आएगी टेन इनवर्स एक बटे दो, और यही आंसर है कि सर कोण का मान तो बताओ। देखो जी, सारे कोणों का मान निकाल पाना मुश्किल है। किसी ने भी कुछ दिन पहले मुझसे व्हाट्सएप पे कोई क्वेश्चन पूछा था कि सर वो शायद साइन चालीस है कॉस चालीस का मान पूछ रहा था कि सर चालीस डिग्री का मान नहीं प्राप्त हुआ, बाकी तो मैंने बहुत सारे निकाल लिए। देखो जी, सारे मान हम जो विधियाँ जानते हैं उनसे निकालना संभव नहीं है, तो उसके लिए या तो साइंटिफिक कैलकुलेटर काम में लेना पड़ेगा या फिर अलग से साइन कॉस टेन की सारणी आती है उससे मान प्राप्त हो सकते हैं, राइट। चलिए, तो अल्फा का मान हो गया कितना? टेन इनवर्स एक बटा दो, यही आपका आंसर है। एक तो ये आंसर है और एक ये आंसर है, राइट। बोलिए बात क्लियर है क्या? यस, ओके। अभी हम एक और क्वेश्चन करते हैं। हाँ जी, ये एक और प्रश्न है। <coughs> प्रश्न क्या कहता है, एक कण को दो बल लगाकर, एक छह न्यूटन का बल और एक आठ न्यूटन का बल लगाकर इस प्रकार खींचा जाता है कि दोनों बलों के मध्य का कोण साठ डिग्री है। तो पहला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं इसमें। ये पहला बल आठ न्यूटन, ये दूसरा बल छह न्यूटन, और दोनों के मध्य का कोण साठ डिग्री है। तो पहले इसका परिणामी बल, आर सदिश के बजाय इसको परिणामी बल यानी कि एफ आर सदिश लिख रहा हूं, का जो परिमाण आएगा वो कितना आएगा जी? एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos theta. Sir ये क्या कर दिया? और ये बल है एफ वन, बल को लिखते ही एफ वन से है, एफ वन सदिश, ये बल है एफ टू सदिश, तो ए की जगह एफ वन और बी की जगह एफ टू, तो A square plus B square plus two A B cos theta तो लिखा है, हाँ या ना? क्या लिखेंगे? परिणाम, ओ ओ ओ वाओ, परिणामी बल का परिमाण बराबर, हाँ जी, अंडर रूट में आठ का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर प्लस दो गुणा आठ गुणा छः गुणा कॉस साठ। तो परिणामी बल का परिमाण, हाँ जी, क्या आएगा? अंडर रूट में आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस प्लस आठ छिंग दो गुणा आठ छिंग अड़तालीस गुणा कॉस साठ की वैल्यू कितनी होती है? एक बटे दो, दो से दो कैंसिल हो गया, क्या बचा? चौंसठ प्लस छत्तीस सौ प्लस अड़तालीस एक सौ अड़तालीस, अंडर रूट में एक सौ अड़तालीस। यस, तो चार तो अलग लिख ही सकते हैं, इसको लिख सकता हूँ अंडर रूट में चार, सोलह तीन अड़तालीस नहीं चार गुणा चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, पच्चीस और बारह सैंतीस। ठीक है जी, तो यानी कि कितना जाएगा, इसको भी लगभग छत्तीस अगर मैं मान लूँ, देखो जी परिणामी बल का जो मान आएगा, परिणामी बल का जो परिमाण आएगा वो आएगा दो अंडर रूट सैंतीस, जिसका मान मैं लगभग लगभग इसको लगभग छत्तीस मान लूँ, सैंतीस के बजाय, तो छत्तीस का अंडर रूट कितना होता है छः, तो लगभग लगभग बारह न्यूटन आंसर आएगा। अगर यहाँ पे एक सौ चौवालीस होता तो उसका अंडर रूट कितना हो जाता, बारह न्यूटन। यस, एक बात और, टेन अल्फा भी निकालो जी, थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। क्या सूत्र था? B sine theta upon A plus B cos theta, B का मान दस, साइन साठ, थीटा का मान कितना है साठ, तो साइन साठ का मान अंडर रूट तीन बटे दो बटे में ए का मान भी दस, अ, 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 दस कहाँ से आ गया, दस कहाँ से आ गया, वो तो पिछला क्वेश्चन था, I am क्षमा चाहता हूँ। हाँ जी, ए का मान था आठ, ये तो बी पूछा, रे राम रे रे राम रे राम रे रे राम रे राम रे राम रे, वापस से करते हैं। लिखो जी, बी का मान, बी का मान था यहाँ पे, तो इसको भी पूरा चेंज करते हैं, वापस से चेंज करते हैं।
F two sine theta upon F one plus F two cos theta. सुनो जी, एफ टू कौन था? छः, साइन थीटा मतलब sine sixty upon F one कितना था? आठ, एफ टू कितना था? छः गुणा कॉस सिक्सटी। ये छः साइन सिक्सटी का मान अंडर रूट तीन बटे दो बटे में आठ प्लस छः कॉस सिक्सटी का मान एक बटे दो। दो से इस छः को काटा तो तीन आ गया, दो से इस छः को काटा तो तीन आ गया, तो ऊपर तो आ गया तीन अंडर रूट तीन और नीचे आ गया ये तीन प्लस आठ ग्यारह, यानी कि अल्फा का मान कितना है आपके पास? अल्फा बराबर आया टेन इनवर्स तीन रूट तीन बटे ग्यारह। आपको ऑब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन आएगा तो चार ऑप्शंस में ऐसा ही आंसर मिलेगा। बोली बात क्लियर है? ओके, आगे चलें। सेकंड क्वेश्चन, दोनों बल परस्पर लंबवत हैं, ये एक बल F1, ये दूसरा बल, ये दूसरा बल F2, F1 का मान आठ न्यूटन, F2 का मान छः न्यूटन, इनका परिणामी कहीं आएगा बीच में, तो परिणामी को लिखता हूँ एफ आर सदिश। हाँ जी, एफ आर सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में F one square plus F two square plus two F one F two cos ninety. हाँ जी, दोनों सदिशों के मध्य का कोण कितना है इस बार? नाइन्टी डिग्री, तो आपने लिखा कॉस नाइन्टी। क्या लिखा आपने? कॉस नाइन्टी, और कॉस नाइन्टी का मान कितना होता है? जीरो, तो ये पूरा का पूरा कितना हो जाएगा? जीरो। तो आपके पास आएगा एफ आर सदिश का परिमाण बराबर एफ वन का स्क्वायर आठ का स्क्वायर, एफ टू का स्क्वायर छः का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, चौंसठ प्लस छत्तीस सौ, सौ का अंडर रूट दस, आंसर आएगा दस न्यूटन। बोली बात क्लियर है क्या? और कौन निकालेंगे तो क्या लिखेंगे? Tan alpha equals to F two sine ninety upon F one plus F two cos ninety. कैसे लिख रहा हूं? एफ टू को बी की जगह लिख रहा हूं, एफ वन को ए की जगह लिख रहा हूं, राइट। सुनो जी, क्या लिखेंगे? टेन अल्फा बराबर एफ टू कितना था? छः, साइन नाइन्टी का मान एक, एफ वन कितना था? आठ, एफ टू का मान छः, कॉस नाइन्टी का मान जीरो, तो आ गया छः बटे आठ यानी कि तीन बटे चार। आ हा हा, मैजिक ट्रायंगल। टेन अल्फा का मान तीन बटे चार कब होता था? अल्फा बराबर सैंतीस डिग्री के कोण के लिए।
दिशा यानी कि कोण भी आ गया और परिमाण भी आ गया। यस, तीसरा क्वेश्चन, दोनों बल एक ही दिशा में कार्यरत हैं। लो नंबर थ्री, हाँ जी लिखिएगा, ये F1 बल और ये F2 बल दोनों एक ही दिशा में एक ही कण पर कार्यरत हैं। यस, अच्छा इन सब में मैंने सहप्रारंभिक सदिश क्यों माना? क्योंकि एक ही कण पर लग रहे हैं दोनों बल, हाँ या ना? ओके, वैसे तो मेरे को लग रहा है कि दोनों बल अगर एक ही दिशा में लग रहे हैं, मम्मी भी इधर खींचे आठ न्यूटन बल से, पापा भी इधर खींचे छह न्यूटन बल से, तो दोनों बल एक ही दिशा में लगेंगे तो मैं इधर ही जाऊंगा, तो दोनों बल सीधे ही जुड़ जाने चाहिए। परंतु इतना आसान, मतलब मैं ऐसे नहीं कर रहा, मैं तो क्या लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ परिणामी सदिश को परिमाण बराबर अंडर रूट में एफ वन को स्क्वायर प्लस एफ टू को square plus two F one F two cos zero. आप बताना जी कॉस जीरो का मान कितना होता है, सच्ची बताना, झूठ मत बोलना। कॉस जीरो का मान हो है एक, होता नहीं होता। चलिए तो एफ आर सदिश का परिमाण, हाँ जी, F one square plus F two square plus two F one F two. ले बताना जी क्या आया, यहाँ कछु गलती कर दिए हैं, सही कर लेते हैं। लो जी, हाँ आप बताना जी क्या आएगा, A square plus B square plus two A B, यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि परिणामी सदिश का परिमाण बराबर F one plus F two का होल स्क्वायर का वर्गमूल, यानी कि परिणामी सदिश का परिमाण कितना हो जाएगा F one plus F two. ले सीधे वही आंसर आ गया, कितना, आठ प्लस छः, यानी कि परिणामी सदिश का परिमाण बराबर चौदह न्यूटन। बोलिए बात समझ में आई कि नहीं आई? और दिशा की बात करें तो अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री। क्यों हो जाएगा? पहला बल भी इधर, दूसरा बल भी इधर, दोनों बल इधर, तो परिणामी बल भी इधर, यानी कि F1 के साथ कौन कितना रहेगा, जीरो। यस, अब लास्ट पार्ट इस क्वेश्चन का रह गया है, उसको और सॉल्व कर लेते हैं। क्या नंबर चौथा, चौथा भाग, F1 बराबर आठ न्यूटन और F2 बराबर छह न्यूटन। लो जी, F1 इधर आठ न्यूटन, F2 इधर छह न्यूटन। बोलो हाँ या ना? तो किधर जाऊंगा, जो बल ज्यादा होगा उस तरफ चला जाऊंगा। यस, फिर भी हम तो करके देखेंगे। बताना जी दोनों सदिशों के मध्य का कोण कितना है इस समय? इन दोनों के मध्य का कोण है 180 डिग्री। तो आपके पास परिणामी सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में F one square plus F two square plus two F one F two cos एक सौ अस्सी डिग्री। बोलो आया ना? कॉस एक सौ अस्सी डिग्री का मान याद रखना ज़रूरी है। मैंने सब सिखा रखा है त्रिकोणमिति में, ट्रिग्नोमेट्री में। यस, क्या लिखेंगे? कॉस नब्बे प्लस नब्बे। हाँ जी बताइए, कॉस नब्बे प्लस नब्बे कौन सा क्वाड्रेंट हो गया? सेकंड। सेकंड में कॉस कैसा होता है? नेगेटिव। और नब्बे हो तो कॉस को किसमें बदलते हैं? साइन में। साथ में क्या आएगा? नाइन्टी। और साइन नाइन्टी का मान कितना होता है जी? एक। तो मुझे क्या समझ में आया जी कि कॉस 180 डिग्री का मान होता है माइनस एक। मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो परिणामी सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में F one square plus F two square, इसका मान माइनस एक आएगा तो यहाँ हो जाएगा माइनस का two F one F two. गौर से देखना क्या लिखा है, A square plus B square minus two A B, यानी कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा आपके पास? हो जाएगा एफ आर सदिश का परिमाण बराबर अंडर रूट में F one minus F two का होल स्क्वायर, वर्ग भी है, होल स्क्वायर भी है और अंडर रूट भी है, तो एफ आर सदिश का परिमाण बराबर हो जाएगा कुल मिलाकर F one minus F two, यानी कि आठ माइनस छः यानी कि दो न्यूटन। हाँ जी बताना जी, ये एफ आर सदिश का परिमाण तो कितना हुआ जी? आप बताओ जी, दो न्यूटन। दूसरी बात, ज्यादा वाला बल कौन सा है? ये, तो परिणामी सदिश भी किधर होगा? एफ आर सदिश भी इधर ही होगा। तो अल्फा बराबर कितना हो जाएगा? Zero degree. बोलिए बात क्लियर है क्या? यस। <laughs> और नहीं चाहो तो इस सूत्र में फॉर्मूला रख के देख लो, टेन अल्फा बराबर एफ टू साइन एक सौ अस्सी बटे F one plus F two cos एक सौ अस्सी। इसमें मान रख के देखो, साइन एक सौ अस्सी का मान जीरो होता है। घर पे खुद निकाल के देखना कि साइन एक सौ अस्सी का मान जीरो क्यों होता है। तो इसका मान जीरो होने की वजह से ऊपर वाली पूरी मंजिल जीरो, तो पूरा का पूरा जीरो। अब आप ही बताना, टेन अल्फा बराबर जीरो तो अल्फा का मान कितना होगा? Zero degree. बोलिए बात क्लियर है क्या? Yes, okay.